नमस्ते, सत श्री अकाल और आप सभी को अनामिका का सलाम। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आप लोगों की हाईली रिक्वेस्ट पे कि मैं Menicure कैसे होता है उसका मैं वीडियो लेकर के आई हूँ। STEP BY STEP इसमें बताऊंगी कि Menicure कैसे किया जाता है। आप लोगों को सभी को पता है कि मैं कुछ टाइम पहले गोवा गई थी और मेरी बहुत भर भर के टैनिंग हो गई थी। तो मैंने अपनी टैनिंग को कैसे रिमूव किया, बड़ा अच्छा तरीका है, यूनिक तरीका है Menicure सीखने का। तो ज़रूर इस वीडियो को ध्यान से देखिए और पसंद आए तो लाइक करिए। INSTAGRAM पे मुझे फॉलो कर लो दोस्तों, क्योंकि मैं बहुत जल्दी आपको वहाँ पर गिव अवे करने वाली हूँ और बहुत जल्दी लाइव क्लासेस लेकर के आने वाली हूँ। लाइव थ्रेडिंग की क्लासेस, लाइव हेयर स्पा और जितने भी पार्लर से रिलेटेड काम होते हैं वो। तो INSTAGRAM का अकाउंट बनाइए और Anamika Joy Singh को फॉलो करिए। तो देख
सो गाइस, सबसे पहले हमें Menicure में जो सामान चाहिए उसा होता है उसकी मैं लिस्ट आप लोगों को बता देती हूँ। हमको चाहिए यहाँ पर टब, गुनगुना पानी, शैम्पू, कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हैं, बेकिंग सोडा, सॉल्ट जिसमें हम टब में अब मिक्स करेंगे, body scrub, body bleach, polishing oil, manicure kit, cotton, nail polish remover. अब इसको हम कैसे यूज़ करेंगे ये देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम नेल पॉलिश रिमूव कर लेंगे। यहाँ पर अगर आप अपने खुद का Menicure कर रहे हैं तो आप खुद भी अपनी नेल पॉलिश रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद नेल्स को आप को थोड़ा काटना है तो काट लीजिए, उसके बाद उसको फाइल कर लीजिए जैसा भी आप शेप देना चाहते हैं। ये तो हो गया हमारा Menicure को हम जब पानी में टब में डालने से पहले के काम। उसके पहले आपको एक काम और करना है, फाइलिंग के बाद नेल्स को अच्छे से फाइल करने के बाद एक कोई भी अच्छी सी क्रीम, कोई भी क्रीम हो आपके घर में, वो आप अपने नेल्स के ऊपर लगा लीजिए, और या फिर आप वैसलीन जो पेट्रोलियम जेली होती है उसको भी लगा सकते हैं। ऐसा करने से जो हमारे क्यूटिकल्स होते हैं वो जब हम गुनगुने पानी में डिप करके रखेंगे अभी अपने हैंड्स को तो अच्छे से रिमूव हो जाएंगे। तो ये चार स्टेप आपको पहले करना है। उसके बाद आप अब अपने फिंगर्स को और हाफ हैंड्स को अपने जो भी आपने गुनगुना पानी किया है उसमें टब में डाल दीजिए। दोस्तों ये तो मेरे पास पार्लर का प्रोफेशनल ये टब होता है वो मेरे पास है, लेकिन अगर आपके पास टब नहीं है तो आप इस तरीके का you know जो अपने पास घरों में बाउल्स टाइप के होते हैं वो ले सकते हैं। उसमें आप शैम्पू डाल लीजिए, बेकिंग सोडा डाल लीजिए और सॉल्ट डाल लीजिए। यही तीनों चीज़ें मैंने अपने टब में भी डाली हैं। और करीब पाँच मिनट तक आप अपने हैंड्स को डिप करके रखिए। जो मैंने आपको वीडियो में स्टार्टिंग में बोला था कि आपको Menicure किट लेनी होगी तो उसमें आपको इस तरीके की किट मिल जाएगी, या आपको ऑनलाइन भी मिल सकती है या आपको किसी भी शॉप पे मिल सकती है। और अगर आपको इतनी बड़ी पूरी किट नहीं लेनी है तो आप ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ आप केवल इन चीज़ों को भी ले सकते हैं। ये देखिए, ये होता है आ, हमारा कुछ चीज़ें जिसमें हम क्यूटिकल्स को क्लीन कर सकते हैं इससे, जिसमें आपको एरो करके दिखा रही हूँ, इससे आप फाइलिंग कर सकते हैं, इसको इससे आप नेल्स को पुश कर सकते हैं। और ये स्क्रबर है और ये आपका फुट जो क्लीन करते हैं वो है, और ये ब्रश है। इन सब चीज़ों से भी हो सकता है आपका Menicure पेडिक्योर बहुत अच्छी तरीके से।
और दोस्तों क्यूटिकल्स को क्लीन कर लेंगे हम, हमने डिप करा लिए थे हैंड्स और हमने मॉइस्चराइज़र इसीलिए लगाया था अपने फिंगर्स पे कि क्यूटिकल्स अच्छे से क्लीन हो जाएं। इसके बाद आप पुश करेंगे थोड़ा सा नेल्स को, बहुत ज़्यादा आपको टाइट हैंड से नहीं करना है, यहाँ पर नॉर्मल हैंड से करना है। एक बार नेल्स का पूरा अच्छे से हो जाएगा फाइलिंग और ये, उसके बाद आप स्क्रब करना स्टार्ट करेंगे। स्क्रब दोस्तों आपको बहुत अच्छे से करना है, याद रखिए मैं हमेशा आपको बोलती हूँ कि स्क्रब करते समय आप आप स्किन ज़रूर देख लें, अगर क्लाइंट की you know sensitive skin है या आपकी सेंसिटिव स्किन है, जैसे मेरी काफ़ी सेंसिटिव स्किन है तो जो भी मेरा स्क्रब करता है तो बहुत ही हल्के हाथों से करता है और बहुत अच्छे से स्क्रब करना है। आपको पाँच पाँच मिनट दोनों हैंड्स पे स्क्रब करना है। <clears throat> सॉरी, स्क्रब करने के तरीके को आप ध्यान से देखिए, आप पूरा नीचे से ऊपर तक हैंड्स को, हैंड का मूवमेंट रहेगा और पूरे हैंड्स कवर होंगे, हाफ हैंड्स कभी भी कवर नहीं होते हैं। प्रोफेशनली वे में हमेशा हम इसी तरीके से स्क्रब करते हैं और फिंगर्स पे जहाँ जहाँ कालापन है वहाँ पे अच्छे से स्क्रब कर लीजिए। एक बार जब दोनों हाथों में आप अच्छे से स्क्रब कर लें, अब आपको डिप कराने की ज़रूरत नहीं होती है हैंड्स को। अब आप यहाँ पर क्रीम से भी you know मसाज कर सकते हैं you know skin को मॉइस्चराइज करने के लिए, मॉइस्चराइज क्योंकि स्क्रब कर लिया एक बार तो मॉइस्चराइज़र की भी ज़रूरत होती है नरिश करने के लिए स्किन को। तो अब यहाँ पर मैं ऑयल से मसाज हो रही है, ऑयल से भी पॉलिशिंग ऑयल आता है, उससे भी आप मसाज कर सकते हैं Menicure में, या आप नॉर्मल आपके पास कोई भी क्रीम हो उससे भी आप मसाज कर सकते हैं। ये देखिए फिंगर्स को अच्छे से खींचते हुए इस तरीके से, और पूरा इसको भी आपको you know hands को ऊपर तक नीचे तक लेके जाना होता है। You know इस तरीके से आप जब मसाज करेंगे अपने क्लाइंट की तो बहुत ही रिलैक्सेशन मिलेगा उनको और उनका हैंड्स भी you know बहुत ही नरिश हो जाएगा और बहुत स्मूथ हो जाएगा। याद रखिए कि जब भी आप कोई भी आपका क्लाइंट काम कराता है आपसे, वो इसीलिए ही करा रहा है कि वो अपने you know रंगत में थोड़ा निखार लाना चाहते हैं। तो आप काम बिल्कुल दिल लगा के करें, अच्छे से मसाज करें, प्रेशर पॉइंट अच्छे से दबाएं और इस तरीके से मसाज हम कर देते हैं। ये अगेन फाइव फाइव मिनट्स की हमारी मसाज होती है दोस्तों। आ, उसके अलावा उसके बाद जो है हम पैक लगाते हैं। अभी जो मैंने पैक लगवाया है ये मैंने ब्लीच को ही लगवाया है अपनी बॉडी पे। अगर आपके क्लाइंट की स्किन पे बहुत टैनिंग आ गई हो तो आप भी इसी तरीके से ब्लीच लगा सकते हैं। अब हुआ क्या कि जब हैंड्स पे you know bleach लग रहा था तब मैं आप लोगों के लिए वो नहीं कर पाई क्योंकि हैंड्स मतलब कैमरा ख़राब हो सकता था। तो पैरों पे मैं आपको दिखा रही हूँ क्योंकि मेरे पैरों पे भी उस दिन मैंने पेडिक्योर कराया था और Menicure का तो मैंने आपको दिखाई दिया। अगर आप चाहते हैं कि पेडिक्योर की एक सेपरेट क्लास लेकर के आऊँ तो मैं वो भी लेकर के आऊँगी आप लोगों के लिए। तो मैंने ब्लीच क्रीम में एक्टिवेटर जब आप बॉडी पे लगाते हैं तो जैसे हम फेस पे जब मैंने आपको बताया कि आपको बहुत चुटकी भर डाला, लेकिन आप स्किन पे जब आप बॉडी स्किन पे लगाएंगे तो आप एक्टिवेटर आप वन टीस्पून डाल सकते हैं, जिससे कि अच्छी शाइन आ जाती है।
तो दोस्तों ये था आज का आ, मैंने आप लोगों को बताया कि Menicure कैसे करते हैं। आपके भी इसी तरीके से टैनिंग आ गई है या आपको अपनी टैनिंग रिमूव करना है या आपको क्लाइंट पर करना है तो इस तरीके से आप बिल्कुल कर सकते हैं। और आपको थोड़े थोड़े मेरे हैंड्स दिख रहे होंगे यहाँ पर। दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और आप इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you so very much for watching guys, bye bye, take care.